Sales job में खास तौर से एफएमसीजी और ओटीसी इंडस्ट्री में नई कंपनी का खौफ हर एक sales एम्प्लॉय के अंदर होता है। नई कंपनी मतलब कि वो समय से पहले भाग जाएगी, जिससे डिस्ट्रीब्यूटर का पैसा ब्लॉक हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूटर का पैसा नहीं मिलेगा और डिस्ट्रीब्यूटर एम्प्लॉय को पकड़ेगा। दूसरी चीज, नए एम्प्लॉय की सैलरी लटक जाएगी, दो दो महीने तीन तीन महीने का जो एक्सपेंस है, सैलरी है, टाइम से नहीं मिलेगी और कंपनी कभी भी निकाल सकती है, क्योंकि उसके जो टॉप मैनेजमेंट का भी कोई भरोसा नहीं होता कब टॉप मैनेजमेंट कंपनी छोड़ के चला जाए। बहुत सारी चीजें होती हैं, पता नहीं ये चलेगी, ऐसी तो कंपनी आती हैं जाती हैं, छह महीने एक साल में बंद हो जाती हैं, कोई कोई दो साल ज्यादा से ज्यादा चलती है और फिर वो अपनी कर्मचारियों की छटनी कर देती है, यानी sales स्टाफ को कम कर देती है और बहुत ही ज्यादा प्रेशर बनाती है। इसलिए नई कंपनी को लोग ज्वाइन नहीं करते। हालाँकि कुछ लोग पुरानी कंपनी, कुछ ऐसी गंदी पुरानी कंपनी है जिनके ऊपर इसी तरह का लेबल लगा हुआ है, उनको भी ज्वाइन नहीं करते हैं। ये डर sales एम्प्लॉय के अंदर बना होता है और इसी डर की वजह से बहुत सारी ऐसी कंपनी होती हैं जो उस sales एम्प्लॉय का करियर चेंज कर सकती हैं, जीवन को बदल सकती हैं और तरक्की ला सकती हैं। ऐसी कंपनियों से भी वो दूर हो जाते हैं, ऐसी कंपनियों को भी वो ज्वाइन नहीं कर पाते, क्योंकि उनका जो सोच होती है वो उस तरह की जो कंपनी होती है उसकी वजह से वो सोचने की शक्ति खत्म हो गई होती है। मैं खुद ऐसी ऐसी कंपनी, न्यू कंपनियों में काम कर चुका हूं जो कि मेरे छोड़ने के बाद भी आज भी चल रही हैं और वहां पर काफी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली और जो टीम मैंने बनाई या मुझे जिसने हायर किया, हमेशा सैलरी में भी ग्रोथ दिया और पोजीशन में भी ग्रोथ दिया। तो क्या दिक्कत है कि जिससे आप एक, क्या ऐसी अप्रोच है जिससे आप एक नई कंपनी को पहचान सकते हैं कि ये दूर का खिलाड़ी है, ये अच्छी कंपनी है, कैसे पहचानेंगे? आज इस वीडियो में आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जिससे आप नई कंपनी के बीच में से हीरे को तलाश सकते हैं, क्योंकि नई कंपनी से कई सारे बेनिफिट हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, नई कंपनी से पहला बेनिफिट तो ये है कि वो अगर आप सेल्स ऑफिसर की पोस्ट पे हैं तो बहुत आसानी से एएसएम की पोस्ट वहां पर ले सकते हैं। दूसरी चीज, आपकी जो सैलरी ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा हाइक वहां पर मिल सकती है। ये दो अपॉर्चुनिटी तो होती ही है sales एम्प्लॉय के लिए। तीसरी जो चीज होती है सीखने की, वहां पर जितने भी एम्प्लॉय भर्ती किए जाते हैं उनकी जो ट्रेनिंग होती है, उनकी जो गाइडेंस होती है, वो डायरेक्टली टॉप मैनेजमेंट से, डायरेक्टर से या वाइस प्रेसिडेंट से, जीएम से डायरेक्टली होती है और वो डायरेक्टली हर एक पर्सन से कांटेक्ट में रहता है, क्योंकि कंपनी नई है तो सभी को ट्रेनिंग देना, सभी को मोटिवेट करना, ये सारी चीज चलती रहती है। लेकिन उसी जगह पे आप किसी चलती हुई या पुरानी कंपनी में जाते हैं तो टॉप मैनेजमेंट से आपका डायरेक्टली कोई कनेक्शन नहीं होता।
तो कनेक्शन वहाँ बनता है, पुरानी कंपनी में नहीं बनता। तो ये भी एक बेनिफिट है। साथ ही साथ बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो कि आपको नई कंपनी में सीखने को मिलती है। न्यू प्रोडक्ट कैसे लॉन्च करें, न्यू मार्केट में पहली बार डिस्ट्रीब्यूटर कैसे बनाएँ, बहुत सारी तरीके की चीजें। जब हम एक नए प्रोडक्ट को लेकर मार्केट में उतरते हैं तो हम समझिए कि एक ऑनर की तरह काम करते हैं, मालिक की तरह काम करते हैं, और छोटी से छोटी चीजें जो परेशानी निकल के आती है उससे हम सीखते हैं, जूझते हैं, जो कि आगे चल के हम जब अपने कैरियर में ग्रोथ कर रहे होते हैं तो वो कंपनियों में काम आता है, इंटरव्यू में काम आता है। अब मैं आपको बता दूँ कि मैं कई सारी जो न्यू लॉन्च कंपनी थी जहाँ पर प्रोडक्ट भी नहीं बना था, अभी प्रोडक्ट भी बना नहीं था, मैंने ऐसे टाइम पे ज्वाइन किया जब प्रोडक्ट की डिस्कशन चल रही थी कि हम पहला प्रोडक्ट क्या निकालें, किस तरह का होना चाहिए, हमें कंपनी इस तरह की बनानी है, उसमें कौन कौन से प्रोडक्ट होने चाहिए। इस सब डिस्कशन में मैं शामिल हुआ, जिससे मुझे एक ऑनर की फीलिंग हुई और मैंने बहुत कुछ सीखा। रॉ मटेरियल कहाँ से आता है, सस्ता कहाँ से आता है, महँगा कहाँ से आता है, उसका जो पेपर प्रिंटिंग होती है वो कैसी होती है, पैकेजिंग के लिए जो बॉटल होती है वो कौन कौन सी कंपनी आती है, किस तरह से हम एक बॉटल को फाइनलाइज करते हैं, पैकिंग को फाइनलाइज करते हैं, बहुत सारी चीजें, डिलीवरी सिस्टम क्या है, ये सब सारी चीजें सेटअप करते हैं। उसके बाद हम डिस्ट्रीब्यूटर तलाशते हैं। तो इतनी सारी चीजें आपको एक न्यू कंपनी में मिलती हैं, न्यू लॉन्च कंपनी में, न्यू प्रोडक्ट में मिलती है। अब मैं जब ऐसी कंपनी में गया तो मेरे ऊपर जिम्मेदारी थी पूरी टीम को खड़ा करना, और मैंने वहाँ पर ऐसे ऐसे अब कुछ लोग जिनको मैं जानता था, जो मेरे टच में थे, मार्केट में दूसरी कंपनी में काम कर रहे थे, मैंने मार्केट में उनको देखा था, तो मुझे लगा कि ये अच्छे लड़के हैं। और मैंने कई लोगों के मुँह से पहले भी सुना था कि हम तो इतने सालों से काम कर रहे हैं, हमें एएसएम नहीं बने, हमें ग्रोथ नहीं मिली। मैंने जानबूझ के उन्हीं लोगों को फोन किया, मैंने कहा भाई आ जाओ। जो सेल्स ऑफिसर था उसको मैंने डायरेक्टली कहा कोई इंटरव्यू नहीं, आइए आप मेरे साथ काम कीजिए और मेरी कंपनी में इंटरव्यू दीजिए, बहुत आसानी से मैं आपको इंटरव्यू करा दूँ क्योंकि मेरी रिकमेंडेशन पे आपको रखा जाएगा। सैलरी मैंने वो बढ़ा के दी जो उन्हें मिलती भी नहीं। एएसएम की पोस्ट दी, जो sales executive अच्छा खासा एक्सपीरियंस था उसको सेल्स ऑफिसर की पोस्ट दी। कुछ लोग आए, कुछ लोग नहीं आए। और आज भी जब वो पाँच छह साल बीत गए हैं तो मार्केट में वो अब भी एएसएम के लिए एड़िया रगड़ रहे हैं। एएसएम की पोस्ट मिल जाए उसके लिए एड़िया रगड़ रहे हैं। उन्होंने उस अपॉर्चुनिटी को पहचाना नहीं, और जिन लोगों ने मेरे साथ ज्वाइन किया अब वो दूसरी कंपनी में है, फिर तीसरी कंपनी में है, तो वो एएसएम की पोस्ट पे मेरी कंपनी में आए और अभी तक एएसएम की पोस्ट में है, आगे की पोस्ट पे चले गए हैं। ऐसे ही तो आपको अपॉर्चुनिटी पहचाननी है, नई कंपनी कौन सी बेकार होती है, कौन सी अच्छी होती है। सबसे पहले किसी भी नई कंपनी को जब आप परखें तो ये देख लें कि वो कंपनी पहले किसी दूसरे बिजनेस में थी, है या नहीं है। अगर थी और है तो वो कंपनी सही हो सकती है।
दूसरी चीज कि नई कंपनी में टीम कैसी है, वाइस प्रेसिडेंट है, जीएम है, किस कंपनी में काम कर चुका है, उसका बैकग्राउंड क्या है, टीम जो sales की है वो किस तरह की, की है, जो कंपनी माल खुद से बनाती है अपनी फैक्ट्री में या थर्ड पार्टी बनवाती है, इस तरीके की जब इंफॉर्मेशन जुटाना शुरू करेंगे, मार्केट में उसका फीडबैक लेना शुरू करेंगे, कितने महीने से कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट में कौन से एरिया में लॉन्च है, वहां क्या स्थिति चल रही है sales की, कंपनी किस हिसाब से ग्रोथ कर रही है, ये सारी जब आपको एनालिसिस करनी आ जाएगी तो आप एक नई कंपनी में भी अप्लाई कर दोगे, क्योंकि आपको पता होगा ये नहीं भागेगी, ये ग्रोथ वाली कंपनी है। तो वहीं से कैरियर ग्रोथ ऐसे नहीं होता कि हर साल टेन परसेंट आपको इंक्रीमेंट मिले, फाइव परसेंट इंक्रीमेंट मिले, इस तरह नहीं होता। कैरियर ग्रोथ कुछ इस तरीके की चीजों से भी होता है, तो आपको पहचानना आना चाहिए। अब हर साल सौ कंपनी नई लॉन्च होती है, अगर देखा जाए तो उसमें से दस कंपनी हमें पहले ही पता पड़ जाती है कि हाँ ये लॉन्च है। उस दस कंपनी में हम अप्लाई नहीं करते, हम उस नौ कंपनी में अप्लाई नहीं करते, हम एक कंपनी में अप्लाई करते हैं जब हम पूरी एनालाइज कर लेते हैं। और जब आपके साथ काम करने वाला कोई बंदा किसी कंपनी में है, उसका कैरेक्टर आपको पता है, उसका नेचर आपको पता है, उसका फीडबैक बैकग्राउंड आपको पता है, तो आपको उस पर भी ट्रस्ट करना चाहिए। इसी तरीके से sales में ग्रोथ होती है, वरना लोग इंतजार करते रहते हैं। इंतजार करने से कुछ नहीं होता। अपॉर्चुनिटी को पहचानना भी एक कला है, इसको पहचानिए, दो हज़ार चौबीस में कमाल कर दीजिए।